हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे कि जो ज्योग्राफी की फर्स्ट ईयर की Practical File है उसको कैसे बनाएं। तो सबसे पहले मैं आपसे फ्रंट पेज की बात करता हूं कैसे बनाना है, ताकि आपको काफ़ी अच्छा है वो फाइल बने और रेस्पॉन्स भी आपको अच्छा मिले। तो सबसे पहले जैसे आपको ऊपरी ऊपर यूनिवर्सिटी का नाम लिखना है, मैं आपको एमजीएसयू यूनिवर्सिटी के सिलेबस के अकॉर्डिंग फाइल बता रहा हूँ। सबसे पहले नाम लिखना है एमजीएसयू geography practical, उसके बाद में अपनी क्लास लिख देनी है और सन लिख देना है 2022-23। अपने पेज में थोड़ा है वो इम्प्रेशन लाने के लिए आपको यहाँ पर लिखना है अंडर द सुपरविजन ऑफ, यहाँ पर जो भी आपके ज्योग्राफी के लेक्चरर हैं उनका नाम लिखना है। इधर सबमिटेड बाय नेम, क्लास और रोल नंबर लिखना है और नीचे आपके इंस्टीट्यूट का नाम लिखना है। ये हो जाएगा आपका फ्रंट पेज। इससे आपकी फाइल का लुक बहुत ही अच्छा होगा। आ, मेरे बहुत से स्टूडेंट हैं जो मैंने बताया उसी अनुसार है, उन्होंने वो फाइल तैयार की थी और वास्तव में जब प्रैक्टिकल लेने सर आए तो काफ़ी तारीफ है वो उन्होंने की थी। तो ये आपको ध्यान में रखना है। सेकंड नंबर, इसमें जो कई चीज़ें हैं तो आपको इस साइड में याद रखना है, जो पेज के छेद हो रिटर्न वाले में इस साइड में रहने चाहिए जिसमें इसमें है, और आपको इस तरह लिखना है। जैसे प्रश्न करना है मापनी का, तो मापनी उसका सवाल करना है और उसके नीचे रचना लिखनी है। इस तरह से जैसे ऊपर नाम लिखना है, कौन सी स्केल है, प्लेन स्केल है, मापनी को पूरी तरह से बनाना है। तो मापनी की सीट है वो बनानी है आपको। लगभग ये मान के चलिए कम से कम से कम कम से कम 25 सीट बनानी होती है। अधिकतम आप जो है वो 40 से 45 सीट तक बना सकते हैं। कम से कम 25 सीट तो आवश्यक होती ही है। तो इसमें मापने की सीट बनानी है। दूसरी सीट है सरल मापने की, दो सीट बना सकते हो आप, जैसे इसमें दो है, एक तो है वो है प्लेन स्केल की जो सेंटीमीटर माप पर है और दूसरी है वो इंच माप पे है। इसके बाद एक कंपैरेटिव स्केल की सीट आपको बनानी है जो आपको दिख रहा है, और इसके बाद एक बनानी है आपको डायगोनल स्केल, यानी कि जो तीसरी मापनी है उसकी जो स्केल है वो बनानी है, यानी एक सिंपल की, एक कंपैरेटिव की, एक डायगोनल की बनानी है। तीन सीटें आपको बनानी है। तो पहली हो जाएगी उसे सरल मापनी कहते हैं, दूसरी को तुलनात्मक मापनी कहते हैं, इसको डायगोनल स्केल है वो कहते हैं। तो ये तीनों ही आपको है वो ध्यान में रखनी है। इसके अंदर तीन माप आएंगे। नेक्स्ट अगली सीट है वो आपको एक विवर्धन लघुकरण की सीट है वो बनानी है। ये तीन विधि से बनानी है। एक स्क्वायर मेथड से बनानी है जैसे बनी हुई है, आप ये सवाल देखकर ऐसी भी सीट बना सकते हैं, ये माप रहेगा। एक बनानी है आपको ट्रायंगल मेथड से बनानी है, ये सवाल आपके सामने है। दूसरी जो सीट है अगली वो ट्रायंगल जो है उससे विधि से बनानी है, जैसे सिम सिमिलर ट्रायंगल मेथड है, जैसे ये सीट बनाई गई है। और नेक्स्ट सीट है वो आपको विवर्धन लघुकरण की एक पेंटोग्राफ की सीट भी बनानी पड़ेगी। तो पेंटोग्राफ जो यंत्र है उसकी सीट बनानी है, जैसे कि आप बनी हुई है। इसके अलावा मैं बता ही रहा था मानचित्रों के संयोजन की एक सीट है वो बनानी है। तो आपकी चार सीटें हो गई स्केल की। स्केल की आप सीटें ज़्यादा भी बना सकते हैं, मैं आपको फाइल के अकॉर्डिंग बना रहा हूँ। यदि आप पेज बढ़ाना चाहते हैं तो उनकी सीटें आप ज़्यादा बना सकते हैं। इनकी चार सीटें बनेगी, स्क्वायर मेथड से, ट्रायंगल मेथड से, एक पेंटोग्राफ की और एक कॉम्बिनेशन ऑफ मैप की बनेगी। यहाँ पर आप भारत का मैप भी ले सकते हैं। समोच्च रेखा की सीट बनेगी। समोच्च रेखा की फ्रेंड्स कई सीट बनी थी, मैं दिखाता हूँ। एक तो सामान्य सीट बनेगी, जैसे समोच्च रेखा क्या होती है, ये सीट बनी हुई है। ये मेरे स्टूडेंट की फाइल है, कॉलेज के दौरान उसने बनाई थी, काफ़ी अच्छी फाइल है, उसको मैं है वो आपके सामने रख रहा हूँ। फिर बनेगी आपकी एक तो आ गई कि क्या होती है समोच्च रेखा है, जैसे आपको लिखा है ऊपर कंट्रोल लाइंस वगैरह ऐसे लिख के बनाना है। नेक्स्ट आपको सीट में दो दो लेके चलेंगे, एक एक लेके चल सकते हो, आपको सीट बढ़ानी है तो, वरना आप दो दो अच्छी तरह से लिखकर चल सकते हैं। जैसे शंक्वाकार पहाड़ी या सीढ़ी नुमा ढाल है, ये एक जगह बना दी इसने, देख रहे हैं आप, इस तरह से बनानी है। यू आकार की घाटी और वी आकार की घाटी है वो इस तरह से इसने बना दी है। यहाँ पर ये कंटूर्स है, वैली वगैरह है, वो आपको ध्यान में रखनी है। अवतल ढाल, नतोदर ढाल और उत्तर नतो जो है उन्नतोदर ढाल है, उसकी एक सीट बनेगी जैसे इसने बना रखी है, काफ़ी अच्छी है। सम ढाल और तरंगित ढाल है, उनकी एक सीट आप बना लेना जैसे कि है। ये जो दोनों साथ में दिए हैं, ये जो दोनों साथ में दिया, आप वीडियो को धीमा करके भी देख सकते हैं, मैं चाहता हूँ ज़्यादा लंबा वीडियो ना बने। तो ये जो साथ में बने ये आपको साथ में ही बनाने हैं यदि आप एक सीट पे दो बनाना चाहते हो, क्योंकि ये जो है लगभग एक समान से है तो अच्छे लगते हैं दोनों एक सीट पर। जलप्रपात और सागरीय भृगु की आप एक जगह बनाओगे ताकि आपको इनमें अंतर भी साफ है वो पता चल जाए। ये सीटें आपको बनानी है, कम से कम सात आठ सीटें हैं वो आपको समोच्च रेखा की बनानी है। फिर चलते हैं परिच्छेदिका की। तो परिच्छेदिका का सामान्य परिचय देना और होती क्या है उसके संदर्भ में आपको बताना है, फिर प्रकार की सीटें बनानी है आपको। तो पहली सक्रम परिच्छेदिका क्या होती है उसके बारे में लिखना है और उसके बाद उसके पहले प्रकार बनाना है। तो यहाँ पर प्रोफाइल क्या होती है और सीरियल प्रोफाइल दोनों की है वो आ, सीट आ गई। उसके बाद में आपको तीन और परिच्छेदिकाएं जो होती है, अध्यारोपित, प्रक्षिप्त और मिश्र परिच्छेदिका, उसकी भी आपको सीट बनानी है जो एक ही सीट में हो जाएगा। तो ये इस प्रकार परिच्छेदिका की आपको है वो मुख्य रूप से दो सीटें बनानी है। एक आपको जो है डिग्री सीट की सीट बनानी है, जैसे चौथाई इंच ये देखो बनी हुई है, क्वार्टर इंच और डिग्री सीट है वो है, इसकी दो तीन सीटें आपको बनानी है। आधा इंच की जो बनानी है टोपोग्राफिकल सीट है, हाफ इंच की बनानी है, हाफ इंच की डिग्री सीट है। इसके अलावा एक इंची पत्रक है वो बनाना है, वन इंच सीट बनानी है आपको। ये टोपोग्राफिक सीटें हैं वो आपकी तीन से चार बनेगी, ठीक है। ये टोपोग्राफिक सीट है एक अनुपात पच्चीस हजार की, तो ये चार सीटें हैं वो आपकी बनेगी। पहली हो गई क्वार्टर इंच हो गई या डिग्री सीट हो गई, दूसरी होगी हाफ इंच, और तीसरी है वन इंच और जो है क्वार्टर डिग्री सीट हो गई, और जो चौथी है वो एक अनुपात दो पच्चीस हजार की हो गई। ये आपको चार टोपोग्राफिकल सीटें बनानी है। नेक्स्ट जो है वो आपको बनाना है रूढ़ चिन्ह, जो कन्वेंशनल सीट सिंग्स होते हैं उसके बारे में बताना है। सबसे पहले आप एक में रखेंगे रूढ़ चिन्ह का अर्थ। अब इसे आप दो तरीके से बना सकते हैं, एक पे आप रूढ़ चिन्ह बना सकते हैं, दूसरे पे नाम लिखना है। लेकिन इस तरीके से बनाओगे आप, जैसे एक सीट पे सारे बन गए, नीचे इनके नाम लिख देंगे तो ये काफ़ी अच्छी लगेगी। ऊपर आपका कन्वेंशनल सिंह नाम आ जाएगा, नीचे ये जो है वो निशान आ जाएंगे। लगभग 105 के करीब जो है वो इसमें है, तो आपको दो सीटों पे आराम से हो जाएगा। नहीं होता है तो आप तीन पे भी बना सकते हो। तो ये आपको बनाना है। नेक्स्ट आपके रहेगा आपके जरीब और फीता सर्वेक्षण है, तो इसकी सीटें बनेगी। सबसे पहले जरीब के प्रकार की सीट बनेगी, जो ये है इस तरह से आपकी सीट है वो बनेगी। दूसरी जो बनेगी वो फीते की बनेगी। एक सीट है वो आपके बनेगी चेन और टेप सर्वे के अंदर रेंजिंग रोड और एरो की बनेगी। एक सीट आप ट्रम्प कंपास की बना सकते हैं। साहुल पिंड की भी आपको सीट है वो बनानी है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है। चेन टेप सर्वे में इसका ज़्यादा उपयोग है वो नहीं होता है। गुनिया की सीट आपको एक बनानी पड़ेगी। तो ये जो सीटें हैं फ्रेंड्स, लगभग ये मान के चलिए आप, मैंने आपको 26 सीटें बताई हैं। यदि आप बढ़ाना चाहते हो, यदि आप सीटें बढ़ाना चाहते हो तो आप बढ़ा सकते हैं मापने की, जैसे 26 मापने की आप और सीटें बना सकते हैं। छः सीटें मैंने आपको चार सीटें बताई हैं, आप छः बना सकते हैं, आठ बना सकते हैं। लघुकरण विवर्धन में भी आप एक सीट है वो बढ़ा सकते हो।
इसमें भी आप जैसे एक भारत का बना लिया, एक राजस्थान का बना लिया, ये नदी का बना लिया, एक सड़क का बना लिया, तो यहाँ पर भी मानचित्र संयोजन आप कर सकते हो कि नहीं, दो अलग अलग क्षेत्रों का, तो यहाँ पर भी आप डबल डबल सीट है वो बना सकते हो। समोच्च रेखाओं की सीटें हैं वो आप जैसे इनको डबल कर सकते हो, एक पेज पे एक ही सीट बनाते हो तो आपकी सीट बढ़ जाती है, तो आपकी आपकी फाइल अच्छी लगे। उसके बाद जब आपकी फाइल बन जाती है तो एक और मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप जो है इस फाइल बनने के बाद जो है वो आप क्या कर सकते हैं, इसके अंदर एक छोटा सा आप परिवर्तन कर सकते हैं, यानी कि जब आपकी फाइल बन जाती है तो आप इसे बाइंडिंग करवा सकते हैं और बाइंडिंग करवाएंगे और जो फ्रंट पेज है जो मैंने आपको बताया है ये पेज आगे आगे रहेगा, तो ये आपको बहुत अच्छा लगेगा और एग्जामिनर वास्तव में आपसे प्रभावित होगा और आपके नंबर है वो ये मान के चलिए <clears throat> अभी 50 नंबर का प्रैक्टिकल हो रहा है तो ये मान के चलिए इसमें आपके 45 प्लस नंबर आने की संभावना पूरी पूरी रहेगी, क्योंकि यदि फाइल अच्छी होती है और आपका वाइवा अच्छा नहीं जाता है तो एग्जामिनर ये सोच लेता है कि भैया किसी वजह से कोई जगह ऐसा जो है हुआ होगा जिसकी वजह से ये नहीं बता पाया, कोई कारण रहा होगा, लेकिन फाइल अच्छी बनाई है तो आपके नंबर अच्छे आने की संभावना है। तो फाइल है, फाइल के जो सुंदरता है वो काफ़ी डिपेंड करता है कि आपने काम है वो अच्छी तरीके से किया होगा या नहीं, इसलिए आपकी फाइल है वो काफ़ी सुंदर होनी चाहिए। यदि फ्रेंड्स आपको इसकी pdf चाहिए तो आप हमारे ऐप पर जाके प्राप्त कर सकते हैं या फिर व्हाट्सअप नंबर पे भी आप करके है वो pdf है वो प्राप्त कर सकते हैं। इसका थोड़ा बहुत चार्ज रहेगा, तो आप या फिर आप यहाँ से भी जो है वो स्क्रीनशॉट लेकर अपनी फ़ाइल है वो बना सकते हैं। Thank you.